राजा आप कुछ बोलना जाते हो राजा ह। तो हमें ये कहा जाता है कि यू सिंग बेटर देन औरिजनल तो जब औरिजनल से ज़ादा अच्छा हम गा सकते हैं तो फिर मौका उन लोगों को क्यों जो हमारे हैं ही नहीं मैं ये नहीं कहता हूं कि हमें मौका बिना सोचे समझे दीजिए जो वो गाने गा रहे हैं जो दूसरे लोग गाना गाते हैं हम उनका गाना गाके हिट हो जाते हैं हमें हिट होना पड़ रहा है यार फला गाना तुमने बहुत अच्छा गया किसने गाया फला शक्स ने गया मैं किसी का नाम नहीं लूँगा मैं सिर्फ हमारे मिजिक डियक्टर्स जितने हैं हमारे इंडिया में भारत में जो है मैं अपने देश की जनता से यह पूछना चाहूंगा और अपने जो मिजिक डियक्टर्स हैं जितने भी मैं उसे पूछना चाहूंगा कि क्या हमारा हक नहीं बनता कि हम गाना गाएं फिल्म आप प्लीज बुरा मत मानना इवन यूआ मुजिक डिरेक्टर शंकर सरा मैं आपके बहुत रिस्पेक्ट करता हूं लेकिन ये ये टीस सी बात है ये टीस है ये दर्द है ये दर्द है अपने देश के लोगों के प्रती और अपने सचाई है सरी है मैं किसी भी रियालिटी शो तक ही रख दिया गया राजा साब सबसे मैंने बात करी है मिलिटार्ट से उनको क्या लगता है मैं आपको उनकी फिलिंग बिदा दो कि शहएद आप लोगों में रियालिटी शो के बाद ना कुछ एटिटूड आ जाता है राजा हसन की बात नहीं कर रहा मैं मैं बात कर रहा है हिंदुस्तानी सिंगरों की बात कर रहा है जितने सिंगर्स हैं हिंदुस्तान के उनकी बात कर रहा है नौट फॉर राजा हसन राजा हसन को अल्ला ने बहुत दिया और वो दे रहा है मैं वहीं कह रहा है अपने देश की जनता के खिलाफ अपने देश के मिजिडाइटेस जो है उनके खिलाफ एक गुजारिश है कोई मुद्दा नहीं है ये गुजारिश है